Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of news simplified. तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं volcanic eruption in Tonga के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं कि न्यूज़ में क्यों है। देखिए, रिसेंटली फिफ्टींथ जनवरी को Tonga में एक volcanic eruption देखने को मिला था जो under the water volcanic eruption था, इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। याद कीजिए, इससे पहले 1991 में हमने माउंट पुनाटाबो में देखा था ये volcanic eruption इस तरह का हुआ था। अप्रॉक्स समझिए थर्टी ईयर हो चुके हैं अभी तक इस घटना के। इसके बाद इतना बड़ा volcanic eruption देखने को आया है। तो हम जरा Tonga की जो ज्योग्राफिकल कंडीशन है, लोकेशन है, उसके बारे में समझते हैं सबसे पहले। उसके बाद देखेंगे कि आखिर इतना बड़ा यहाँ पर volcanic eruption क्यों हुआ है। देखिए, जो Tonga है ये साउथ पैसिफिक ओशन का एक आइलैंड नेशन है और यहाँ पर अप्रोक्स समझिए 170 आइलैंड है छोटे छोटे। उन सारे आइलैंड से मिलकर ये बना है हमारा बोल Tonga. और यहाँ की कैपिटल है नोकू अलोफा। हो सकता है कि अभी किसी एग्जाम्स में पूछ भी लिया जाए कि नोकू अलोफा कहाँ की कैपिटल है, क्योंकि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है। और यहाँ की पॉपुलेशन है अप्रॉक्स 1.10 लाख। बहुत ज़्यादा जनसंख्या नहीं है, पॉपुलेशन नहीं है, फिर भी इंपॉर्टेंट हो जाता है Tonga, क्योंकि यहाँ पर हमारा अंडर the water ये volcanic eruption देखने को मिला है। तो ऐसे में समझते हैं कि आखिर यहीं पर ये इतना volcanic eruption क्यों हुआ इतना बड़ा, उसके एक एक कारण को समझते हैं। देखिए, सबसे बड़ा कारण अगर हम बात करें तो ये जो ज्योग्राफिकल कंडीशन के हिसाब से आप देखिए, Tonga जो हमारा रिंग ऑफ फायर है पैसिफिक ओशियन का, उसमें सिचुएटेड है। और अगर आप डेटा देखें तो अप्रॉक्स 75% जितने भी volcanic eruption हुए हैं या जितने volcano हैं, ये हमारे रिंग ऑफ फायर में ही देखने को मिलते हैं, इसलिए भी यहाँ पर देखने को मिला है। और इससे भी डिटेल में अगर जाकर आप समझिए कि आखिर यहाँ पर ही क्यों हुआ इतना बड़ा volcanic eruption, तो देखिए Tonga ये रहा इसका कंडीशन, ये हमारे इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट और जो पैसिफिक प्लेट है, इन दोनों के कन्वर्जन जोन पे सिचुएटेड है। अब जहाँ पर भी प्लेट टेक्टोनिक जो कन्वर्जन होता है तो यहाँ पर अंडरग्राउंड समझिए आप मैग्मा क्रिएट होते रहते हैं, जो लॉन्ग टर्म में volcanic eruption के बाद ग्राउंड पर आते हैं। तो ये सब सिचुएशन ही यहाँ का ऐसी बन चुकी थी कि पैसिफिक प्लेट ऑलरेडी हमारे इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट से टकराता चला जा रहा है और लॉन्ग टर्म में यहाँ पर volcanic eruption होते रह रहे हैं। तो ये तो हो गई बात प्लेट टेक्टोनिक की और volcanic eruption की। इसके बाद समझते हैं कि इसका इम्पैक्ट क्या क्या हुआ है। सबसे पहले हम इम्पैक्ट Tonga पे देखते हैं और उसके बाद हम बात करेंगे वर्ल्ड वाइड क्या इम्पैक्ट पड़ा है। देखिए, जिस आइलैंड पर ये volcanic eruption हुआ है उसकी इमेज देखकर आप समझ सकते हैं कि यहाँ कितना बड़ा volcanic eruption हुआ। एक लार्ज स्केल पे ये आइलैंड टोटली हमारा लावा वगैरह से, डस्ट पार्टिकल से पूरी तरह से ढक चुका है। और अगर बात करें आप देखिए कैपिटल जो नोकू अलोफा है उसके पहले की पिक्चर और बाद की पिक्चर जारी की गई है, जिसमें दिखाया गया है कि बाद में नुकू अलोफा टोटली डस्ट पार्टिकल से, ऐसे से जो राख वगैरह है उनसे पूरी तरह से ढक चुका है। डिटेल में समझते हैं, देखिए जरा। देखिए, सबसे पहले तो जब Tonga में volcanic eruption हुआ तो वहाँ पर 5.8 मैग्नीट्यूड का हमें अर्थक्वेक देखने को मिला, जिसके कारण सुनामी लहरें आ गई। कहा जा रहा है कि अप्रॉक्स 15 मीटर ऊंची ऊंची लहरें देखने को मिली हैं, जिसके कारण वहाँ की पूरी की पूरी पॉपुलेशन प्रभावित हुई है और आसपास के नेशन जैसे न्यूजीलैंड हो गया, हमारे ऑस्ट्रेलिया हो गए, ये लोग भी इम्पैक्ट पड़ा है इन पर भी। बट अभी डिटेल में नहीं आ पाया है सारा डेटा कि कितने लोग यहाँ पे प्रभावित हुए हैं, कितनी कैजुअलिटी वगैरह हुई हैं। तो देखिए, एयर पोल्यूशन की अगर बात करें आप तो डस्ट पार्टिकल वगैरह के कारण यहाँ पर मास लेवल पर एयर पोल्यूशन देखने को मिला है। और जो ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड जो भी नेबर कंट्री हैं Tonga के, उन लोगों ने जो भी जो हेल्प हेल्पिंग हैंड आगे बढ़ के काम करने की कोशिश की तो वहाँ पे हेल्प नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि कोई फ़्लाइट ये वहाँ पर लैंड करने की कंडीशन में नहीं थी। वहाँ पर एक बड़ा सा हमारा ये एयर पोल्यूशन के कारण धुएं का गुबार देखने को मिला, वाटर पोल्यूशन भी देखने को मिल रहा है। तो लॉन्ग टर्म में समझिए पूरी तरह से Tonga बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हुआ है। आसपास के जो छोटे मोटे आइलैंड जितने भी होंगे वो सारे इससे इम्पैक्ट हुए होंगे और धीरे धीरे डेटा बाहर आएगी तो देखने में आएगा कि इतने लोगों की कैजुअलिटी हुई है और कितने जनधन की हानि हुई है। तो ये तो बात होगी Tonga की। जरा वर्ल्ड वाइड क्या इम्पैक्ट पड़ा इसको समझना। देखिए, सबसे बड़ा इम्पैक्ट जो देखने को मिला है, जो हमारी डैमेज हुई है सबमरीन केबल, जो ऑप्टिकल फाइबर जो अंडरग्राउंड ओशियन में जो बिछी हुई हैं, आप समझिए पूरा का पूरा जो वर्ल्ड है ये इन्हीं अंडरग्राउंड वायर से हाई स्पीड डेटा यूज करता है। ऐसे में ये जो Tonga वाला लोकेशन है, यहाँ से एक बहुत बड़ा स्केल पे ये हमारा सबमरीन केबल दिखता देखने को मिल रहा है। तो कहा जा रहा है कि ये भी बहुत ज़्यादा अफेक्टेड हुए हैं, जिसके कारण वर्ल्ड वाइड इंटरनेट स्पीड में स्लो देखने को मिला है। खास करके जो नेबर कंट्री वगैरह हैं वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा ही इफेक्ट हुआ है। और आप समझिए, देखिए ये हमारी सी में केबल बिछी होती है, जिसके कारण ही हमारा world wide high speed internet use हो पा रहा है। आप ऑप्टिकल फाइबर की बात देख रहे हैं, हर जगह ऑप्टिकल फाइबर बिछाई जा रही है। तो ये वर्ल्ड वाइड पहले से चला आ रहा है। जितने भी बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जैसे गूगल हो गई, माइक्रोसॉफ्ट हो गई, ये सारे लोग इनमें इन्वेस्ट करते हैं ताकि world wide high speed internet access किया जा सके। और क्या जरा देखते हैं वर्ल्ड पे क्या इम्पैक्ट पड़ा है। देखिए, जब वहाँ पर अर्थक्वेक आया 5.8 मैग्नीट्यूड का, तो उसके बाद वर्ल्ड वाइड शॉक वेव देखने को मिले। सुनामी की अलर्ट जारी की गई। कहा जा रहा है कि यूके में आफ्टर 15 आवर्स, 15 घंटे बाद भी शॉक वेव देखने को मिले थे। तो पूरी तरह से जो हमारा न्यूजीलैंड है या ऑस्ट्रेलिया है, बहुत ज़्यादा तो इफेक्ट नहीं हुआ है, बट फिर भी हाई शॉक वेव देखने को मिले हैं यहाँ पर। तो इस वीडियो में फ़िलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.
Current Affairs by ForumIAS is an all-in-one program that covers the dynamic aspect of the syllabus from both prelims and mains perspective. Last year, we have helped more than 100 students crack IAS with our current affairs classes.